ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जेसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी फले 25 दिसंबर 2021 शनिवार का दिन है पोश माहा के कृष्ण पक्ष की शष्टी टिठी है पूरवा फालुणी नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंदरमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुक्सान दाई साभित होगा अगर किसी कारण वस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो अध्रा खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू हो करके साड़े दस बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मैंगलिक कारिक्रम संपन नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णए आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी धनु राशी में, वहीं चंद्रमा सिंग राशी में, मंगल ग्रह व्रश्चिक राशी में, बुद्ध ग्रह धनु राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जोकी कुम्ब राशी में, शुक्र ग् मकर राशी में शनिदेव मकर राशी में राहू व्रशब तथा केटू व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिठुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये इस छे राशियां सबसे अदिक भागिशा ले देने वाली है देन इनके प्रसिद्ध होगा धनलाब के सांसात का रिक्षित्र में उन्नती तथा प्रगति के उत्ताम आउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर कि मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंततक जरू देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासिगी पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा इस समय आर्थिक स्थिती उचित बनी रहेगी भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदित कुस कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अधिक्टा हो सकती है अपनी भावक्ता जैसे स्वभाव पर यंत्रन रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गती विद आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक सामाजिक था अन्य कारियों के प्रती आपका विशेस योगदान रहेगा आपको एक नई प्राप्त होगी किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेस उपस्तिती रहेगी इस समय परिस्टितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा समय का सदुपयोग आपको करना चाहिए ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी स इसके साथ ही खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं नजदी की मित्र की सला आपके लिए फाइदयमंद साबित होगी उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फुल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिश या सिख्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी धार मकार मतथा अध्यात में गती विदियो में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है जिसकी वजह से महत्पुर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वह नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेहतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्पुर्ण इननने गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है बहतर होगा की वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुकरी पेशा व्यक्तियों को काम की अधिक्ता की वज़े से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं अच्छे से व्यतित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परियास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बनाकर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परन्तु अपने हो सकता है उपाय के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की आपका प्रभावस्वाली तथा महत्वण लोग के बीच में कुछ समय व्यतीत करना आपके आत्मबल्व कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी सामाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी-कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका स नहीं दे रहा है जिसकी वजह से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परंतु मनन करें कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रह है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम यक्तित तथा प्रभाव साली वानी क प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाब से खुशी आपको महसूस होगी अपने आ हरी घास या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरवात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांती पू सीबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुत ही समझदारी से काम लेने की आउशक्ता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब ह रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चि इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशक्ता होगी और उपाय के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएं अंक दो होगा भगशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आ आने का अमंत्रन आपको प्राप्त होगा पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तयार होंगे कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना चाहिए योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अविश्य कर ले तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा और जो भी सुचना आपको मिले उससे नजर अंदाज ना करे आपक करते हैं कुम्ब राशी की आज हास परिहास था मनोरंजन संबंधी कारियों में आपका समय व्यतीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत संबंधी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा बच्चों के साथ उनके क्रिया में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भग जैस उपलब्धी को लेकर के चर्चाएं रहेगी जैसे मन में उमंग वरी रहेगी किसी महत्वपूर्ण यात्रा का योग बन रहा है और उपाई के रूप में माता लक्ष्मी जी को पिला फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा तो मित्रो यहां बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शे झाल झाल